हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप खुश हैं, स्वस्थ हैं और मस्त हैं। तो मैं आज आ, reading लेके आई हूँ। ये Rangoli reading है और ये काफ़ी टाइम मैंने पहले की थी। I think जब मैंने अपना चैनल ओपन ही किया था आ, तभी ये मैंने reading कर चुकी थी वहाँ पर। और उस टाइम पे मैंने काफ़ी चीज़ें न्यू न्यू की थी, काफ़ी पुरानी <laughs> बात हो गई है ये। ओके, और तो मैं आ, मैं वापस से अपनी उस क्रिएटिविटी को एक फिर वहाँ पर अपने आप को जोड़ रही हूँ। ओके, क्योंकि मैं <laughs> मैं शायद इसको साइड में रखना चाहती थी और आ, कहीं और बिज़ी हो गई, मैं कहने का मीनिंग है। तो मैं आज फिर से ये Rangoli reading कर रही हूँ। ओके, और ये मैंने न्यू चैनल पे भी की थी। आ, मुझे मैंने फ़र्स्ट टाइम जब किया था मैंने इस reading को काफ़ी अप्रिशिएशन मुझे मिला था, काफ़ी कुछ आ, आ, प्यार मिला था मुझे वहाँ पर। ओके, ये भी इंट्यूशन से ही की जाती है। ओके, रंगों के साथ यहाँ पर काम करना और काफ़ी कुछ खूबसूरत एहसास होता है कि कलर हमें कैसे अट्रैक्ट करते हैं यहाँ पर। सैंड ये आ, जो होता है ना, एक कलर होते हैं। कलर क्या होता है कि बहुत कुछ आ, हमें अपने जीवन में कलर को कैसे हम अपने जीवन से कैसे आ, उसको जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये Rangoli reading इसी आ, इसी पे आधारित है कि, और मैं थीम आपको बता देती हूँ कि यूनिवर्स आपकी तरफ क्या ब्लेसिंग्स भेज रहे हैं और इंट्यूशन से की जाती है ये भी। और देखती हूँ मैं यहाँ पर कि यूनिवर्स अभी आपकी तरफ क्या ब्लेसिंग्स भेज रहे हैं, क्या मैसेज है अर्जेंट उनका आपकी तरफ, ठीक है, क्या लाइफ लाइफ में आपकी लाइफ स्टाइल में क्या चेंजेस होने वाले हैं। तो ये collective reading है और टाइमलेस reading है, आप इसको कभी भी देख सकते हो क्योंकि ये यूनिवर्स के मैसेज हैं आपके लिए। आ, हो सकता है पूरी reading आपसे रेजोनेट हो जाए और हो सकता है कुछ कुछ मैसेज आपसे रेजोनेट हो फ्रेंड्स। तो जो भी होता है आप उसको क्लियरली लो, ओके। किसी भी तरह का बर्डन से नहीं लेना है आपको, कुछ भी बर्डन फील नहीं करना है अपने ऊपर। जितना हम लाइट फील करते हैं, किसी चीज़ को लाइटली लेते हैं, उतना ही हम अपनी लाइफ में उतार पाते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पर reading स्टार्ट करती हूँ और प्लीज़ वीडियो को like comment subscribe ज़रूर करना। तो बिल्कुल पॉजिटिव हो जाइए आप, ठीक है। तो यहाँ पर यूनिवर्स प्रेयर कर लो, दो मिनट आप प्लीज़ पॉजिटिव हो जाइए। क्या ब्लेसिंग्स है मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए, क्या ब्लेसिंग्स है सब्सक्राइबर्स के लिए। Thank you universe, thank you so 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 much.
आ, आ, आप है ना किसी को अपनी लाइफ में आने का एक मौका आप दे रहे हो। कोई आपकी लाइफ में एंट्री कर रहा है, यूनिवर्स आपको यहाँ पर बताना चाहता है कि कोई आपकी लाइफ में आना चाहता है, वो एंट्री करना चाहता है, आपको फिर से खुशियों के साथ वो यूनिवर्स आपको खिलखिलाकर हंसकर देखना चाहता है। वो आपको आपकी लाइफ में इतनी खुशियाँ यहाँ पर भर देना चाहता है कि जिसको लेकर आप आ, मतलब पास्ट की जितनी भी आपकी प्रॉब्लम थी या नर्वस थे या उदास थे या इमोशनली हर्ट थे, तो उस उस एनर्जी से आप निकल जाओ, एक न्यू एनर्जीज की तरफ आप यहाँ पर जाओ। कहने का मीनिंग है कि ये पर्सन आपकी तरफ आ रहा है, प्यार लेकर आ रहा है, अबंडेंस लेके आ रहा है और पॉजिटिविटी और एक हीलिंग लेकर आ रहा है आपकी तरफ, ठीक है। So much, thank you. कोई किसी किसी की एनर्जी में यहाँ देख रही हूँ कि आप समुद्र के किनारे रहते हो या समुद्र के आसपास जाते हो या वहाँ पर जाना पसंद करते हो, या आपका मन है या आपकी इच्छाएँ हैं कि हम कहीं ऐसी जगह पर जाकर बैठे जहाँ शांति महसूस हो, जहाँ पर पानी से हीलिंग हमें मिल सके। जो वाटर की जो हीलिंग होती है उसकी साउंड जो होती है ना, वो आपको बहुत ज़्यादा हील कर सकती है। अगर आपकी विश है तो आपकी वो विश भी बहुत जल्दी कंप्लीट होने वाली है। अगर कोई कोई अपनी हीलिंग करना चाहता है यहाँ पर, तो वाटर के थ्रू उसको वहाँ पर हीलिंग उसके लिए अवेलेबल है। आप चाहो तो अपनी हीलिंग वाटर के थ्रू आप कर सकते हो। यूनिवर्स ये आपकी तरफ एक ब्लेसिंग्स आपकी तरफ यहाँ पर भेज रहे हैं कि आपको बहुत जल्दी हीलिंग आ रही है आपकी तरफ, ठीक है। सो मच। एक कन्फ्यूज़न मुझे यहाँ पर देख रही हूँ मैं आपके अंदर, एक कन्फ्यूज़न ये होना कि डिसीज़न नहीं ले पाना, दो चीज़ों में हमेशा अपने आप को फंसा हुआ सा महसूस करना या आ, दो चीज़ों में अटका हुआ सा महसूस करना। जहाँ पर भी एक एक कहते हैं ना कि डिसीज़न लेने का टाइम आता है या आ, ऐसा फैसला या एक्शन लेने का टाइम आता है तो आप तुरंत वहाँ से फंस जाते हो। लेकिन अब शायद यूनिवर्स उस उस एनर्जी को कट करने वाला है। एक कटिंग की एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है कि आप उस एनर्जी को कट करते हुए अब आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो, ठीक है। एक एक्शन एक्शन के पूरा जो आप एक्शन लेने वाले हो और एक्शन लेते हुए आप अपनी आपकी जो डिज़ायर है, आपकी जो इच्छा है, उसकी तरफ यहाँ पर आप बढ़ रहे हो।
Universe blessing, just please universe, thank you so much. एक हार्ट मैं यहाँ पर देख रही हूँ, एक बहुत प्यारा सा, बहुत मुझे यहाँ पर विजन नज़र आया अभी। एक हार्ट की, हार्ट का एक, कहते हैं ना, एक पिक यहाँ पर मुझे नज़र आई है। बहुत मासूम सा, बहुत प्यारा सा एक हार्ट, ठीक है, जिसे आ, आ, शायद वो अभी भी धड़क रहा है, ठीक है। तो वो धड़कन आपकी, आपके हार्ट की धड़कन, किसी किसी का मैसेज है कि आप अपनी हार्ट की ब्रीथ को, अपनी धड़कन को आप सुन सकते हो। अगर आप पीस में रहते हो तो शांति में आपको, अगर आप सुनना चाहते हो तो आपका दिल आपसे क्या कहना चाहता है उस चीज़ को आपको फील करने की ज़रूरत है। उसको अपने आप को समय दो यहाँ पर। जितना आप अपने आप को समय दोगे ना, उतना आप अपनी अपनी हार्ट बीट को सुन सकते हो, ठीक है। ये किसी किसी के लिए मैसेज मुझे ऐसा आ रहा है कि शायद अ, वो शायद बहुत बिजी है, शायद अपने लिए समय नहीं निकाल पा रहा है। ओके, तो यहाँ पर बोला यही जा रहा है कि समय निकालो अपने लिए थोड़ा सा। Thank you so much. Thank you, yes, thank you. क्या ब्लेसिंग्स है मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए। सो आपको ड्रीम्स में बहुत कुछ आ, वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी आ, जो अभी तक शायद अनक्लियर थी, ठीक है, जिसे आप क्लियर करना चाहते थे आप अपनी लाइफ के लिए, ठीक है, एक डिसीजन लेना आ, लेने के लिए, ठीक है, वो क्लियरिटी आपको यहाँ पर ड्रीम्स के थ्रू आपको दी जाएगी। ओके, तो उसके ऊपर अपने अपने ड्रीम्स के ऊपर अपनी आ, अपनी आ, अपने ऊपर थोड़ा सा फोकस लगाने की ज़रूरत है। यहाँ पर किसी किसी के घर में गमले रखे हुए हैं, वो शायद खाली रखे हुए हैं, तो आपके लिए बोला जा रहा है उनमें कुछ पेड़ पौधे या कुछ मिट्टी डालने की वहाँ पर ज़रूरत है। अभी कोई जर्नी पर निकला हुआ है, ठीक है, तो जर्नी पर है वो अभी, ठीक है, और शायद वो अभी भी मुझे जर्नी पर ही लग रहे हैं, तो आपके लिए बोला जा रहा है कि आप अपनी जर्नी को एंजॉय करो, आप अपने आप को कहीं डिस्टर्ब करने की कोशिश मत करो। आप जर्नी पे भी हो और आपका माइंड आधा कहीं और है, आधा कहीं और है, तो जो जो काम जिस समय पर आप कर रहे हो आपको अपनी एनर्जी वहाँ पर लगाने की ज़रूरत है। अभी आप जर्नी करने निकले हो तो उस जर्नी को एंजॉय करो, ना कि किसी और और विषय के बारे में आप सोच विचार करो, ठीक है। भगवान ने ये ब्लेसिंग्स दी हैं, आपको घर से निकाला है तो उसको उसके मज़े लो आप वहाँ पर, ठीक है। ये ये टाइम फिर दोबारा आपकी लाइफ में नहीं आएगा।
आपके साथ में किसी किसी के लिए मैसेज है कि आपकी लाइफ में या आपके साथ में कुछ ऐसे पर्सन जुड़े हुए हैं जो आपको राह भटका सकते हैं, आपके आपके रास्ते से आपको शायद भटकाने की कोशिश कर रहे हैं, तो थोड़ा सा उनसे अलर्ट होने के लिए बोला जा रहा है, यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं। किसी किसी के यहाँ पर जैसे कहते हैं ना कॉन्स्टिपेशन होना और सेक्रल चक्रा, जो कि किसी किसी का यहाँ पर सेक्रल चक्रा ब्लॉक था, ठीक है, ये जो ब्लॉकेज होते हैं ना हमारे सेक्रल चक्रा में, ये हमारी यहाँ पर मैं अब वो स्पिरिचुअली नहीं बताऊंगी सेक्रल चक्रा को। यहाँ पर आपकी कॉन्स्टिपेशन या पेट में दर्द होना या कुछ ऐसी आपके स्टमक में कुछ ऐसी प्रॉब्लम थी जिसका आपको ट्रीटमेंट प्रॉपर मिल नहीं पा रहा था, तो वो प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको मिलता हुआ नज़र आएगा, ठीक है। सेक्रल चक्रा जो कि हमारी नाभि से नीचे होता है, ओके, तो वहाँ से वहाँ से प्रॉब्लम वहाँ से हो रही है आपकी। आप इधर उधर मत भटको किसी भी चीज़ के लिए। मुझे ऐसा लग रहा है आपके स्टमक में किसी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप भटक रहे हो आप इधर उधर। आप प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाओ। आप आपकी कॉन्स्टिपेशन है, कब्ज़ है आपको, तो उसका ट्रीटमेंट आपको करवाने की, पेट दर्द और किसी रीज़न से नहीं हो रहा, वही रीज़न है आपका, ठीक है। सो मच universe blessings, universe क्या ब्लेसिंग्स दे रहा है मेरे व्यूअर्स। कोई कोई यहाँ अपने ब्लॉकेज को रिमूव करता हुआ मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। स्ट्रांगली यहाँ पर किसी किसी के ब्लॉकेज रिलीज हो रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अ, क्योंकि वो मुझे ऐसा लग रहा है ना, वो डिफरेंट डिफरेंट एनर्जी के साथ यहाँ पर जुड़ना पसंद कर रहा है। शायद वो अकेलेपन से दूर हो रहा है, ठीक है। एक अपनी, अपने लिए कुछ नया क्रिएट यहाँ पर करना चाहता है। जैसे कहते हैं ना, एक अब बहुत समय बीत गया है अकेले में रहना, बस अब तो आगे ही चलते रहना है। <laughs> शायरी बन गई, क्या बात है। <laughs> तो वो कुछ ऐसी एनर्जीज मैं यहाँ पर देख रही हूँ। यूनिवर्स आपको चाहता है कि बच्चे आ, अब अपनी खुशियों के साथ जुड़ो यहाँ पर, ठीक है। सो मच माय गॉड, यहाँ आप है ना ब्रह्मांड की, यूनिवर्स की ऊर्जा से आप बहुत जल्दी जल्दी कनेक्ट होने वाले हो। आ, मुझे बहुत स्ट्रांगली यहाँ पर मैसेज मिल रहा है आपके लिए कि आप यूनिवर्स की एनर्जीज के साथ आप काम करने वाले हो। ये पिक्चर्स आप देख रहे होगे तो कहीं ना कहीं देखो कितना क्लियर पिक्चर यूनिवर्स की, अगर आप किसी भी पिक्चर को, इमेजिनेशन को आप देखोगे तो वो कितना कलरफुल रहता है। मुझे नहीं पता था कि थ्री कलर्स को मिलाकर ऐसे भी काम करना है यहाँ पर, जिसकी वजह से देखो ये कितना आ, अपने आप में ही ये एक इमेज बनी है यहाँ पर।
बहुत प्यारी जैसे यूनिवर्स में एक इमेज बन जाती है, तो आप उस उस एनर्जी से जुड़ रहे हो, ठीक है। आप यूनिवर्स की, यूनिवर्स जो आपको मैसेज देगा ना, उसको आप रिसीव यहाँ पर कर रहे हो, वो क्लियर आपको समझ में आने वाला है। यूनिवर्स क्या ब्लेसिंग्स दे रहे हैं मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के लिए, यूनिवर्स क्या ब्लेसिंग्स दे रहे हैं मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स के लिए, क्या ब्लेसिंग्स, क्या ब्लेसिंग्स। कोई यहाँ अपनी, अ, अपनी शून्य के साथ यहाँ पर जुड़ रहा है, अ, जिसे कहते हैं ना कि न, एक बहुत ज़्यादा एक पीस, एक शांति और एक ऐसी एनर्जी जो म-, कहते हैं ना कि सीधे सीधे परमात्मा से जोड़ती है। तो यूनिवर्स का आपके लिए ब्लेसिंग्स है कि आप सीधा सीधा यूनिवर्स के साथ आपका कनेक्शन यहाँ पर बनेगा, ठीक है। शिव ही सत्य है, सत्य ही सुंदर है, और तू मुझ में है, मैं तुझ में हूँ। किसी किसी की मैं ऐसी एनर्जीज को फील कर रही हूँ यहाँ पर, बहुत ही अपने आप में अद्भुत एनर्जी है यहाँ पर। यूनिवर्स आपको भर भर के कुछ ऐसे मैसेज आपकी तरफ यहाँ पर सेंड कर रहा है जिसको लेकर आपका जीवन है ना खिल रहा है। यहाँ पर क-, रंगों के साथ आप खेल रहे हो, रंगों के साथ आप काम करना पसंद कर रहे हो। प्रकृति में, नेचर में जाकर आप डिफरेंट डिफरेंट कलर के आप, अ, कलर यहाँ पर दे सकते हो। जैसे मार्केट जाते हो तो जैसे हम, अ, किसी चीज़ को चूज़ भी करते हैं तो वो, अ, रंगों के अकॉर्डिंग यहाँ पर चूज़ करते हैं। तो आप रंगों से बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हो, ठीक है। उस, अ, म-, मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ कलर्स आपको, अ, यूनिवर्स ऐसे भेजेगा आपकी कल, अ, आपकी तरफ कि जो बहुत ज़्यादा आपको खींचेंगे वो आपकी तरफ यहाँ पर, ठीक है। ऐसा लगेगा उस कलर के माध्यम से आपको कुछ मैसेज यूनिवर्स आपको देना चाहता है। ओह, thank you universe, thank you so much, thank you universe, thank you so much. यहाँ पर फ्रेंड्स आपने बहुत कुछ मेजर मेजर कंप्लीट किया है। वो मेजर वाली स्थिति, ओके, उस मेजर वाली, अ, सिचुएशन से आप निकल रहे हो, बाहर की तरफ आ रहे हो। यहाँ पर वो कहते हैं ना एकदम एकदम कहते हैं ना एकदम नीचे की तरफ जाना और एकदम सडनली ऊपर की तरफ यहाँ पर आना, मतलब आप कुछ कंप्लीट करके फि-, अ, आप ऊपर की तरफ आ चुके हो यहाँ पर। Thank you universe, thank you universe, blessings, universe blessing, thank you universe, thank you so much.
कोई कोई यहाँ ओम की ध्वनि से, ओम की ध्वनि से यहाँ पर जुड़ रहा है, ओम के साउंड से यहाँ पर जुड़ रहा है और ओम के साउंड के थ्रू आप यूनिवर्स के मैसेज को बहुत जल्दी आप रिसीव करने वाले हो। ओके, एक मैं यहाँ पर इन्फिनिटी का सिंबल यहाँ पर देख रही हूँ, आप जूम करके देखोगे तो आप ओके, और एक बैलेंसिंग एनर्जी, यिन यांग की एनर्जी मैं यहाँ पर देख रही हूँ। Thank you, thank you so much universe, please. किसी किसी के लिए मैसेज है कि वो अपनी स्पिरिचुअलिटी में, अ, अपनी आध्यात्मिक यात्रा में बहुत आगे की तरफ यहाँ पर जा, अ, जाने वाला है। जैसे कहते हैं ना ग्रोथ होना, एक स्टेप, दो स्टेप और थ्री स्टेप और आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ जाना, ठीक है, अ, जिसे और ज़्यादा नॉलेज गेन करना, और ज़्यादा जानकारी हासिल करना। Thank you universe, thank you universe, blessings universe, blessings universe, blessings. काफ़ी टाइम से आप यूनिवर्स बोल रहे हैं कि काफ़ी टाइम से हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, बताने की कोशिश कर रहे हैं, मैसेज पे मैसेज आपको देने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। लेकिन आप कुछ मैसेज को आप रिसीव कर पाते हो और कुछ मैसेज को आप स्किप कर देते हो, कुछ छोड़ देते हो मैसेज को। तो यूनिवर्स आपको यहाँ पर यही मैसेज देना चाहता है कि अब आपको पूरी एक अम, कहते हैं ना, पूरा एक सतर्कता आपको बरतने की यहाँ पर ज़रूरत है, ताकि आप हर चीज़ को जो यूनिवर्स आपकी ब्लेसिंग्स आपको देना चाहता है, जो अबंडेंस आपको देना चाहता है, जो क्लियरिटी आपको देना चाहता है, वो बराबर से आप ले सको। यहाँ पर यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं कि कुछ लिखने की आपको ज़रूरत है, ठीक है, कुछ लिखना है आपको, अपने बारे में कुछ लिखने की यहाँ पर बोला जा रहा है कि अगर जो कुछ आपका लिखने का मन करता है तो आपको लिखना है, उसको किसी डायरी में उसको लिखो, अपने विचारों को व्यक्त करो, ठीक है, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने की आपको ज़रूरत है। Thank you universe, thank you so much universe, blessings universe, blessings, क्या मेरे व्यूअर्स सब्सक्राइबर्स, thank you.
अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है किसी ऐसे रिश्ते में फंसे हुए थे जहाँ से आपको आ, ऐसा लगता है कि जहाँ पर आपकी नासमझी थी, ठीक है, जो आपके लिए आ, बिल्कुल एक वो कहते हैं ना एक अलग ही लेवल पे जाना, कुछ ऐसे रिश्ते से आप बंधे हुए थे, ठीक है। तो वो रिश्ता आ, कहीं ना कहीं शायद आपको ऐसा फील होता होगा कि क्या इस रिश्ते में मेरी ग्रोथ है कि नहीं, क्या मुझे इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहिए कि नहीं बढ़ाना चाहिए। तो यूनिवर्स आपको यहाँ पर ये ब्लेसिंग्स दे रहे हैं कि आपकी सोच को थोड़ा आप अपने काबू में रखो, ठीक है। इतना इतना ज़्यादा दिमाग या इतना ज़्यादा ओवर थिंकिंग या उस चीज़ में अपने आप को ले जाने की ज़रूरत नहीं है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं आपको करने की होती है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं हमें हमें करना है वहाँ पर, ठीक है। तो कुछ है हमारे लिए छोड़ दो, हमारे ऊपर छोड़ दो, ऑटोमेटिक वो खुद ब खुद वो वो सिचुएशन हैंडल हो जाएगी और बहुत कुछ क्लैरिटी आपको वहाँ पर मिल जाएगी। Thank you thank you so much. क्या ब्लेसिंग्स है इसके लिए, क्या ब्लेसिंग्स है। अपने लाइफ में काफ़ी अप डाउन्स अप डाउन्स फेस करे हैं, ठीक है। अब आप चाहते हो कि एक पीस मिले, एक शांति मिले, एक ठहराव यहाँ पर मिले, तो यूनिवर्स आपको यहाँ पर बता रहे हैं कि बच्चे थोड़ा सा थोड़ा सा और चल लो, ठीक है। थको मत, रुको मत, मैं हम आपके साथ हैं, हमारी पॉजिटिविटी आपके साथ है, हमारी ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। यहाँ पर रुकना तो नहीं है लाइफ में, हम आपको रुकने नहीं देंगे, हमेशा इसी तरीके से आपको चलाएंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर आप आपने जन्म रुकने के लिए या रेस्ट करने के लिए नहीं लिया है, आपको आगे आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ते रहना है हमेशा। और वो आप रुक भी जाओगे ना तो आपकी लाइफ में कुछ ऐसी सिचुएशन वो डाल देंगे कि जहाँ पर या तो आप परेशान हो जाओगे या बहुत ज़्यादा खुश हो जाओगे, जिसकी वजह से वो एक रीज़न होगा कि आप अपनी लाइफ में आगे की तरफ बढ़ोगे। Okay, thank you, thank you so much. किसी किसी का कोई केट कोर्ट में कोई केस चल रहा था, लंबे टाइम से अटका हुआ है और आप वेट कर रहे हो उसका कुछ तो सॉल्यूशन आए, कुछ तो पता चले हमारे आ, हमारे लिए आ, क्या है हमारा लास्ट निर्णय, क्या हमारे साथ जस्टिस होगा कि नहीं होगा। तो यूनिवर्स बोल रहे हैं कि आप अपना काम करो, ठीक है। आपको जो काम आपके लिए सौंपा गया है, जिस काम में भी आप लगे हुए हो, उसमें आपको अपनी एनर्जी लगाने की ज़रूरत है। आपको किसी का वेट नहीं करना है। और ठीक है, और जिसका वेट भी कर रहे हो, कोर्ट केस का जो भी चल रहा है आपका, वो उसका रिजल्ट आपके हक में ही दिया जाएगा और पॉजिटिविटी के साथ ही आएगा, ठीक है। ये जो कुछ हो रहा है आपकी भलाई और आपके लिए अच्छे के लिए ही किया जा रहा है।
मुझे यहाँ मैसेज मिल रहा है, कोई कोई इस रीडिंग को बड़े ध्यान से देख रहा है बहुत कि कैसे होता है, क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला <laughs> ही जा रहा है कि आपको आपके अंदर भी कुछ है तो उसके साथ आपको काम करने की ज़रूरत है। ओके, आ, ये यूनिवर्स ही डिसाइड करता है कि कहाँ पर किससे क्या करवाना है। Okay, thank you, thank you so much. और ये कोई इंडिया से बाहर है। किसी किसी की हेल्थ यहाँ पर मुझे बहुत डाउन नज़र आ रही है, तो आपको बोला ये जा रहा है कि जब भी आप डाउन फील करते हो तो कभी भी उस एनर्जी में आप काम मत करो, क्योंकि वो वो एनर्जी उस काम में चली जाती है और फिर जो रिज़ल्ट आप चाहते हो वो रिज़ल्ट नहीं मिलता है आपको, ठीक है। तो जब भी आपको रेस्ट करने का मूड करता है या रेस्ट लेने का मूड करता है तो आपको वो लेना है। Okay, thank you universe, thank you so much. Last message universe, last message. आने वाले सेवन डेज आपको बहुत हैप्पी करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा ही खुश करने वाले हैं। और किसी आप आने वाले सेवन डेज में आप शायद यहाँ पर मुझे कुछ इमेज बनी है यहाँ पर, ओके। आने वाले सेवन डेज में आप देखोगे कि अपनी आ, आप अपने ओके फेस बनाए, यहाँ पर फेस बनाए, माय गॉड, आप अपने आ, आप अपनी ब्यूटी के ऊपर, ओके, आप अपनी ब्यूटी के ऊपर यहाँ पर बहुत काम करने वाले हो। कुल मिलाकर आप सेल्फ लव करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो और अपनी हेल्थ का ध्यान मुझे नज़र न, न, आ, उस पर आप फोकस करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, क्योंकि यूनिवर्स चाहता है कि आप खुश रहो, आप हैप्पी रहो। मुझे ऐसा लग रहा है यूनिवर्स ऐसी ऐसी एनर्जीज आपकी तरफ भेज रहा है जिससे आप अपने आप को सजा सको, ठीक है, अपने आप को निहार सको। मुझे ऐसा लग रहा है काफ़ी टाइम से आप अपने आप पर आ, काम नहीं कर रहे हो, सब कुछ कहते हैं ना, सब कुछ छोड़ के शायद बैठे हो या वेट कर रहे हो। तो अब आ, आप पूरा आ, उस फुल एनर्जी के साथ, पॉजिटिविटी के साथ आप अपने ऊपर, अपनी स्किन के ऊपर, अपने हेयर के ऊपर, अपने फेस के ऊपर पूरा फोकस करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, क्योंकि आप कुछ करने के लिए रेडी हो रहे हो। ओके, तो ये यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स थी आपके लिए, यूनिवर्स के मैसेज थे। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होते हैं तो please like, comment, subscribe. Thank you, thank you so much, bye.